नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मोटरॉइड्स में। मेरा नाम है अमित और ये है बहुत ही शानदार 2022 लैंड रोवर Range Rover, जिसे ऑल्सो कहा जाता है किंग ऑफ एसयूवीज़। वैसे तो बहुत सारे एसयूवीज़ बेस्ट एसयूवी होने का दम भरते हैं, लेकिन असल में Range Rover से ज़्यादा बेहतर एसयूवी आपको दुनिया में देखने के लिए नहीं मिलेगा। मेरा फेवरेट प्रॉपर एसयूवी है और इस गाड़ी के अंदर आपको इतने सारे फीचर्स, इतनी सारी टेक्नोलॉजी देखने के लिए मिलेगी कि आप कंप्लीटली अचंभित रह जाएंगे। तो मेरे ख्याल से आज आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा, आपको ये समझना होगा कि एक गाड़ी में आपको क्या-क्या मिल सकता है और आपको बहुत मज़ा आएगा। चलिए शुरू करते हैं। Range Rover हमेशा से ही बहुत ही बेहतरीन गाड़ी रही है, लेकिन 2022 के लिए यहाँ पर fifth generation Range Rover आपके सामने प्रस्तुत किया गया है और यहाँ पर अब जो है बहुत सारी नई फीचर्स हैं। ये पहले से लाइटर है और यहाँ पर जो टॉर्शनल रिजिडिटी है, यानी कि जो, अ, शैसी की स्ट्रेंथ है, वो 50% ज़्यादा बढ़ गई है। अगर आप हाइट, लेंथ, व्हील बेस और इसकी विड्थ की बात करें तो वहाँ पर भी बहुत सारे बदलाव हुए हैं। यहाँ पर व्हील बेस जो है 75 mm ज़्यादा बढ़ गया है, लेंथ जो है 52 mm बढ़ी है, हाइट 2 mm से ज़्यादा बढ़ गई है, 50% ज़्यादा टॉर्शनल स्ट्रेंथ है और अगर आप इसे short wheelbase version से कंपेयर करेंगे तो ये 200 mm ज़्यादा है। अब डिज़ाइन की अगर हम लोग बात करते हैं तो जो डिज़ाइन का एवोल्यूशन है ये बहुत ज़्यादा रिवोल्यूशनरी नहीं है। यहाँ पर लैंड रोवर का जो फोकस था वो ये था कि जो चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है उन्हें कम किया जाए और डिज़ाइन को और ज़्यादा सिंप्लीफाई किया जाए, इसे एक क्लीन लुक दिया जाए और उसमें ये पूरी तरह से सक्सेसफुल हुए हैं। आप इस ग्रिल को देखिए, ये जो हाई बॉनेट है इससे ज़्यादा हाई बॉनेट्स आपको मेरे ख्याल से कहीं और देखने के लिए नहीं मिलेंगे। बहुत ही क्लीन लुक है, लेकिन फिर भी बहुत ही मस्कुलर और बहुत ही एलिगेंट लगता है देखने में। अब टेक्नोलॉजी की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर ये जो एलईडी लाइटिंग सिस्टम आप देख रहे हैं ये बहुत ही एडवांस है और अगर आप, अ, जीपीएस के साथ चल रहे हैं तो यहाँ पर जो प्रेडिक्टिव लाइटिंग है वो सामने जो रास्ता है उसे देखते हुए ऑटोमेटिकली अगर सामने कॉर्नर आ रहा है तो, अ, लाइट को उस डायरेक्शन में डाल सकती है। तो, अ, ये जो लाइटिंग है ये जीपीएस के साथ चलती है, उसके साथ ही ये इतनी एडवांस्ड है कि सामने अप टू 60 ऑब्जेक्ट्स को ये शेडो कर सकती है। यानी कि अगर सामने से कोई गाड़ी आ रही है, सामने आपके कोई गाड़ी, अ, अ, आप फॉलो कर रहे हैं तो सामने से आता हुआ ट्रैफिक डैजल ना हो, उसकी कैपेबिलिटी इस गाड़ी के अंदर पूरी तरह से है। यहाँ पर स्वाइप आउट ब्लिंकर्स आपको मिलेंगे, डीआरएल यहाँ पर नजर आएगा और ऑफकोर्स यहाँ पर 360 डिग्री कैमरा भी आपको मिलता है। सामने front parking sensors, 360 degree camera का यूनिट यहाँ पर आपको नजर आएगा। अब एक और ख़ास बात, यहाँ पर आपको एयर सस्पेंशन भी मिलता है और जनरली आपने देखा होगा कि जो एयर सस्पेंशन है उसे ऊपर जाने या नीचे आने में काफ़ी वक्त लगता है, लेकिन यहाँ पर जो एयर सस्पेंशन है ये जो है बहुत तेज़ी से काम करता है। और अगर आप लोवेस्ट पॉइंट से हाईएस्ट पॉइंट तक की बात करें तो एक्सेस मोड में जहाँ पर आपको अंदर जाने में सुविधा हो वहाँ पर 169 mm का ग्राउंड क्लियरेंस होता है। ऑफ रोड मोड में 294 mm का ग्राउंड क्लियरेंस होता है और स्टैंडर्ड राइड हाइट है 219 mm की। लोएस्ट से हाईएस्ट पॉइंट के बीच में 125 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको डिफरेंशियल मिलता है और 294 mm का जो ग्राउंड क्लियरेंस है इसे किसी भी तरह के सरफेस पर बड़े से बड़े ऑब्स्टेकल के ऊपर जाने में केपेबल बनाता है। खास बात यहाँ पर यह है कि ये जो राइड हाइट है पूरे नीचे आ जाती है ताकि आपको अंदर जाने में सुविधा हो। दूसरी बहुत ही खास बात यहाँ पर फ्लश फिटिंग डोर हैंडल्स यहाँ पर इंट्रोड्यूस किए गए हैं और अगर आप लॉक्ड कार को अप्रोच करते हैं तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये डोर हैंडल्स जो हैं ये बाहर आ जाते हैं और उसके बाद आप इन्हें इस तरह से ओपन कर सकते हैं। रूफ यहाँ पर फ्लोटिंग टाइप है, ग्लासेस और पिलर जो हैं ये सब ब्लैक्ड आउट है ताकि रूफ को एक फ्लोटिंग इफेक्ट मिले। और जो प्रोफाइल है गाड़ी की इसे बिल्कुल क्लीन रखा गया है। जो traditional Land Rover Range Rover styling है उसे पूरी तरह से यथावत रखा गया है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जो स्ट्रेट लाइन है ये बॉनेट से शुरू होती है और फाइनली टेल तक जाती है जहाँ पर आपको ये एक गार्निश मिलेगा। तो ये एक क्लासिक स्टाइलिंग है और इसे पहले की तरह ही रखा गया है। जहाँ पर मेटल और ग्लास मिलते हैं वहाँ पर भी एक क्लीन सरफेस आपको दिया गया है और ये सब जो है नई टेक्नोलॉजीज़ के कारण ही संभव हो पाया है। अगर आप ऊपर देखेंगे तो एक और ख़ास चीज़ नज़र आएगी, दो शार्क फिन एंटेनाज और एक शार्क फिन एंटेना में आपको क्लियर साइट के लिए कैमरा नज़र आएगा और ये कैमरा जो है रियर व्यू मिरर का काम करता है। अगर आप रियर व्यू मिरर में एक बटन दबाएंगे तो आपको पीछे का पूरा दृश्य नज़र आएगा। और दूसरा जो शार्क फिन एंटेना है यहाँ से आपको जीपीएस सिग्नल मिलता है, यहाँ से आपको एफएम सिग्नल भी मिलता है और इस गाड़ी में आपका जो फ़ोन बॉक्स है वो जो आपका सेलुलर सिग्नल है उसे भी एम्पलीफाई करके अंदर कैबिन तक भेजता है ताकि आपको हमेशा स्ट्रॉन्ग सिग्नल मिले। सबसे ख़ास बात यहाँ पर ये जो टेल गेट है ये ट्रेडिशनल Range Rover स्टाइल में स्प्लिट है और ये देखिए पावर्ड है और साथ ही ये जो लोअर पार्ट है इसका ये फ्लिप आउट होता है और ये इतना स्ट्रांग है कि आप इस पर बैठ सकते हैं। इससे दो फायदे होते हैं, आपका जो लोडिंग लिप है ये नीचे हो जाता है और साथ ही आप अगर कंट्री साइड में है, कहीं ओपन एनवायरनमेंट में है तो वहाँ पर जो नेचुरल एनवायरनमेंट है उसका आनंद ले सकते हैं। एक और ख़ास बात, यहाँ पर फ्लोर बोर्ड के इस पार्ट को आप इस तरह से फ्लिप अप कर सकते हैं और उसके बाद अगर आप यहाँ बैठते हैं तो इस पार्ट को आप एज अ बैकरेस्ट यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ और ख़ास चीज़ें हैं। जो स्पीकर सिस्टम है यहाँ पर ये बहुत ही ख़ास है। यहाँ पर आपको एक 35 स्पीकर सिस्टम मिलता है, 1600 वॉट्स का मेरिडियन सिस्टम है, एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन, जितने भी व्हील्स हैं वहाँ पर आपको माइक्स मिलेंगे ताकि जो भी नॉइज़ है वो कैप्चर करके अंदर जो स्पीकर्स हैं वो उस नॉइज़ के अगेंस्ट कैंसलेशन फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस कर सकें और अंदर कैबिन जो है बिल्कुल शांत रहे। तो उसके साथ ही जब आप इस मोड को यूज़ करते हैं तो जो प्रोजेक्शन है सारे स्पीकर्स का वो बाहर की तरफ आता है ताकि यहाँ पर जो लोग बैठे हैं उन्हें एक ज़्यादा अच्छा साउंड का अनुभव हो सके। ये जो लोड स्पेस है ये बहुत इंटेलिजेंट है। अब मिसाल के तौर पे अगर आप इसे इस तरह से फ्लिप ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपके लिए एक पार्टीशन बन जाता है और ये जो पार्ट्स आप देख रहे हैं यहाँ पर कुछ छोटे ऑब्जेक्ट्स जैसे कि कोई बॉटल या फिर आ, कोई और ऑब्जेक्ट अगर आपको मूव अराउंड करने से रोकना है तो उसे यहाँ पर आप डाल सकते हैं। इसके साथ ही इसकी लेंथ भी आप जो है वो कम या ज़्यादा कर सकते हैं इन स्लाइडर्स को यूज़ करके। एक और बहुत ही ख़ास बात, जनरली आपको इस तरह के प्रीमियम एसयूवीज़ और लग्जरी कार्स में फुल साइज स्पेयर्स नहीं मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको फुल साइज्ड स्पेयर मिलता है। फाइव सीटर में आपको ये फीचर मिलेगा, लेकिन सेवन सीटर में आपको फुल साइज्ड स्पेयर नहीं मिलेगा। कुछ बटन्स भी हैं यहाँ पर जो कि आपको देखने चाहिए। ये देखिए, यहाँ पे जो पार्सल शेल्फ है ये ऑटोमेटिकली पीछे आ जाता है और अपने आप फोल्ड होता है, तो ये भी एक बहुत अच्छी फीचर है। और अगर आपने ये ऑटो फंक्शन ऑन करके रखा है, यहाँ पर ये बटन दबा करके रखा है, तो ये जो चीज़ है ये ऑटोमेटिकली होगी। जैसे ही बूट ऊपर जाएगा पार्सल शेल्फ ऑटोमेटिकली फोल्ड हो जाएगा। इसके साथ ही आप जो सीट्स हैं, रियर सीट्स हैं सेकंड रो, उन्हें आप फोल्ड डाउन कर सकते हैं। इसके साथ ही चूंकि ये गाड़ी काफ़ी ऊंची है और अगर आपको कुछ सामान यहाँ पर लोड करना है तो आप इस बटन को प्रेस करके जो लोडिंग एरिया है उसे नीचे लेकर के आ सकते हैं ताकि आपको सामान जो है वो ज़्यादा ऊपर उठाना ना पड़े। तो ये भी एक बहुत ही ज़बरदस्त फीचर यहाँ पर दिया गया है। इसके साथ ही अगर आपके पास कोई लंबा ऑब्जेक्ट है जो कि इस लोडिंग एरिया में नहीं आ सकता, जैसे कि कोई स्कीज़ अगर आपको लेकर के जाने हैं, तो यहाँ पर ये जो बटन है इसे अगर आप प्रेस करते हैं तो ये सेंट्रल आर्मरेस्ट जो है ये अनलॉक हो जाएगा और फिर आप इसे इस तरह से फ्लिप करके कुछ लंबा ऑब्जेक्ट जो है उसे यहाँ पर लोड कर सकते हैं। अगर मैं इस बूट स्पेस की बात करूँ तो सेवन सीटर वेरिएंट में आपको even with all seven seats up 312 litres का बूट स्पेस मिलेगा। वेट वॉल्यूम है ये, ड्राई वॉल्यूम 212 लीटर्स होगी। फाइव सीटर के साथ 1000 लीटर्स का स्पेस जो कि यहाँ पर आप देख रहे हैं, uh, इसकी ड्राई वॉल्यूम है 818 लीटर्स। और अगर आप मिडिल रो को भी नीचे गिरा देंगे तो आपको 2176 लीटर्स का मैसिव बूट स्पेस मिलेगा। जब आप इस टेल गेट को बंद करते हैं तो ऑटोमेटिकली जो नीचे वाला पार्ट है वो पहले फ्लिप क्लोज होता है और उसके बाद जो ऊपर वाला पार्ट है वो उसके ऊपर चला जाता है और ये बहुत ही नीट नज़र आता है। आपको यहाँ पर किसी तरह की कोई लाइट्स नज़र नहीं आ रही होंगी, तो फिर टेल लाइट्स और ब्लिंकर्स आखिर है कहाँ पर? इसके लिए एक ख़ास तौर की टेक्नोलॉजी यूज़ करी है लैंड रोवर ने और सिंप्लिसिटी को एनहांस करने के लिए जो टेल लैंप्स हैं और जो ब्लिंकर्स हैं वो पूरी तरह से हिडन है और ये आपको तभी नज़र आएंगे जब वो जल उठेंगे। ये देखिए, ब्लिंकर्स यहाँ पर हैं और टेल लैंप्स यहाँ पर हैं और काफ़ी सॉफ्ट डिफ्यूज्ड लाइट ये प्रोड्यूस करते हैं। देखने में बहुत ही एलिगेंट, बहुत ही ब्यूटीफुल लगते हैं। इसके साथ ही अगर आपका टेल गेट ऊपर है तो उस केस में जो हैजर्ड लाइट्स हैं वो यहाँ पर जलेंगे और ये भी एक बहुत ही इंटेलिजेंट, इंट्यूटिव और क्लेवर फीचर यहाँ पर लैंड रोवर ने यूज़ किया है। रियर कैमरा यूनिट यहाँ पर है और ऑफकोर्स यहाँ पर 360 डिग्री कैमरा है, तो ORVM के अंदर भी आपको कैमरा यूनिट्स नज़र आएंगे। सेफ्टी के मामले में कभी भी लैंड रोवर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता है और यहाँ पर आपको five star NCAP rating मिलती है। उसके साथ ही जो एक्सेस राइड हाइट की मैं बात कर रहा था, जहाँ पर एयर सस्पेंशन बिल्कुल नीचे चला जाता है, मैं अंदर जाकर के उसे अभी एंगेज करता हूँ और आप तब देख पाएंगे कि राइड हाइट कितनी कम यहाँ पर हो सकती है। उससे पहले मैं आपको एक और चीज़ दिखाना चाहता हूँ। ये जो हेडलैम्प्स हैं, यहाँ पर आपको एक कस्टमाइज्ड प्रोजेक्शन मिलता है सामने, जो कि अंदर से आप देख सकते हैं। जो हेडलाइट्स हैं सामने एक स्पेशल ग्राफिक को प्रोजेक्ट करते हैं। हम लोग जब इस गाड़ी को स्टार्ट करेंगे तो सामने वो आपको नज़र आएगा। चलिए पहले वो देख लेते हैं। ये देखिए, ये जो ग्राफिक यहाँ पर आया, ये हालांकि आप कस्टमाइज़ नहीं कर सकते हैं, लेकिन देखने में बहुत ही शानदार लगता है। चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ कि जब आप एक्सेस हाइट पे जाते हैं तो अंदर आने के लिए किस तरह से ये गाड़ी आपका जो राइड हाइट है उसे बिल्कुल नीचे कर देती है। तो जैसा कि आप अभी देख रहे हैं, राइड हाइट जो है बिल्कुल नीचे चली गई है और अंदर प्रवेश करना बहुत ईजी हो जाएगा। इसके साथ ही यहाँ पर आपको सॉफ्ट क्लोज डोर्स भी मिलते हैं। ये डोर्स ऑटोमेटिकली गाड़ी जो है अंदर पुल कर लेती है। जो बहुत ही प्रीमियम कार्स होती हैं उन्हीं के अंदर ये फीचर्स आपको मिलते हैं। और इन सब चीज़ों के साथ साथ अगर आप इस गाड़ी की एक्सट्रीम राइड हाइट में जो वेरिएशन है वो देखना चाहते हैं तो मैं आपको वो भी करके दिखाता हूँ। एक्सेस हाइट से ऑफ रोड तक जाते हुए यहाँ पर ग्राउंड क्लियरेंस में कितना फ़र्क आता है वो आपको अब देखने के लिए मिलेगा।
अब लग्जरी की जब बात आती है तो Range Rover का कैबिन जो है वो अपनी तरह की गाड़ियों में सबसे ज़्यादा लग्जूरियस और सबसे ज़्यादा एलिगेंट महसूस होता है और ये हमेशा से ही मेरा फेवरेट रहा है। अगर आप इस गाड़ी को यहाँ से देखेंगे तो पहली नज़र में ही आपको समझ में आ जाएगा कि बहुत ही ख़ास कार है। डोर पैनल से ही आपको इसकी जो विशेषताएं हैं वो सारी नज़र आनी शुरू हो जाएंगी। यहाँ पर आपको थ्री वे मेमोरी मिलती है और ये जो बटन आप देख रहे हैं इस बटन को यूज़ करके आप एक्सेस हाइट पे से लेकर के आ सकते हैं, जहाँ से प्रवेश करना बहुत आसान हो जाता है। यहाँ से आपको डोर लॉक और अनलॉक के कंट्रोल्स मिलेंगे और ये जो एरिया है यहाँ पर आप अपनी बॉटल्स रख सकते हैं। यहाँ पर आप ओपन पोर वुड देख रहे होंगे, सिल्वर इंसर्ट्स और हाई क्वालिटी लेदर, लेकिन आप चाहें तो इसके कैबिन को आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से स्पेसिफाई कर सकते हैं। जो मटेरियल्स हैं, इनलेज हैं और जो अपहोल्स्ट्री है वो टोटली आपकी चॉइस पर है। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं और आप जिस तरह से चाहें उस तरह से इस कैबिन को अपनी ज़रूरत के हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हैं। यहाँ पर लेदर के साथ साथ बहुत ही हाई क्वालिटी सस्टेनेबल मटेरियल्स भी हैं जिन्हें आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लेदर के अगेंस्ट हैं तो यहाँ पर फैब्रिक अपहोल्स्ट्री भी ऑप्शन के तौर पर मौजूद है। ये जो आप वेरिएंट देख रहे हैं ये top of the line Autobiography edition है। यहाँ पर आपको S E HSE Autobiography और चूँकि ये गाड़ी अभी यहाँ पर आई है तो First Edition कुछ लिमिटेड नंबर्स के लिए मिलेगा, लेकिन Autobiography एडिशन जो है ये टॉप वेरिएंट है और यहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा फीचर्स मिलते हैं। अब देखिए ये इंटीरियर पूरी तरह से नया है और मेरे ख्याल से इस तरह के जितने भी एस हैं उसमें सबसे ज़्यादा एलिगेंट, सबसे ज़्यादा खूबसूरत लगता है। जैसा मैंने आपको बताया ये मेरा फेवरेट है। ये 13.7 इंच की स्क्रीन यहाँ पर आपको ड्राइवर के लिए मिलती है। यहाँ पर आपको हेड अप डिस्प्ले भी मिलता है, जिसे कि ज़रा दूर कर दिया गया है अभी ड्राइवर से, ताकि आपकी नज़र हमेशा सड़क पर रहे और आपको ज़रा नीचे ना देखना पड़े। बहुत ही high quality digital instrument console है और ये पूरी तरह से कस्टमाइजेबल है। यहाँ पर आपको क्या इन्फॉर्मेशन देखनी है, आप इसे किस तरह से देखना चाहते हैं, ये सारी चीज़ें आप कंट्रोल कर सकते हैं। ये देखिए, ये स्टीयरिंग व्हील भी यहाँ पर हीटेड आपको मिलता है, पैडल शिफ्टर्स हैं यहाँ पर। और अगर आप एक पूरे कैबिन पर नज़र मारेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि ये बहुत ही स्पेशल, बहुत ही प्रीमियम लुकिंग कैबिन है। ये स्क्रीन 13.1 इंच है और पीवी प्रो जो सिस्टम है लैंड रोवर का वो है यहाँ पर। बहुत सारे फीचर्स हैं और इस स्क्रीन पर जाने से पहले मैं आपको ये जो clear sight rear view mirror है ये दिखाता हूँ। अब ये clear sight rear view mirror जो है ये डिजिटल है, यहाँ पर एक स्क्रीन है, ये सिर्फ एक मिरर नहीं है, ये एक डिजिटल स्क्रीन भी है। और यहाँ पर अगर आप ये बटन देखेंगे तो यहाँ से आप ब्राइटनेस और जो आपके कैमरा की पोजीशन है उसे चेंज कर सकते हैं। बहुत ही ख़ास फीचर है और ये कुछ और मॉडल्स में भी है, लेकिन Range Rover में इसे अब इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। हर चीज़ यहाँ पर ख़ास है और जो सन वाइज़र्स हैं ये आपको दोनों तरफ के लिए मिलेंगे, सामने और साइड के लिए अलग-अलग सन वाइज़र्स आपको यहाँ पर मिलते हैं। इवन डोर हैंडल्स जो हैं ये बहुत ही प्रीमियम है, leather covered, plastic door handles नहीं है, बहुत ही प्रीमियम लेदर के बने हुए डोर हैंडल्स हैं। पैसेंजर साइड पर भी आपको डुअल सनवाइजर्स मिलते हैं और ये देखिए यहाँ पर आपको वैनिटी मिरर विद इल्यूमिनेशन मिलेगा। डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल और ये जो डायल्स हैं ये भी काफ़ी खास हैं। ये देखिए अभी मैं इससे सीट को वेंटिलेट या हीट कर सकता हूँ। अब अगर मैं इसे प्रेस करता हूँ तो मैं इसे क्लाइमेट कंट्रोल कर सकता हूँ। एक बार मैं इसे और प्रेस करता हूँ तो ये देखिए हीटिंग फंक्शन आ गया और अगर मैं इसे पुल करता हूँ तो इससे मैं ब्लोअर कंट्रोल कर सकता हूँ। है ना, बहुत ही लाजवाब चीज़, बहुत ही इंटुइटिव, बहुत ही ईजी टू यूज़, लेकिन बहुत ही फंक्शनल। यहाँ पर ये देखिए वायरलेस चार्जिंग के लिए ये पैड है और एक टाइप सी सॉकेट मिलेगा विद सम स्पेस, दो कप होल्डर्स और उसके नीचे भी काफ़ी सारा स्पेस है, एक टाइप सी सॉकेट, एक नॉर्मल सॉकेट। यहाँ से आप टेरेन रिस्पॉन्स सिस्टम जो है उसमें जो भी मोड आपको चाहिए वो चूज़ कर सकते हैं, चाहे तो eco mode, dynamic mode, comfort mode, mud ruts, rock crawl, wade. 900 mm तक के पानी से ये गाड़ी बड़े आराम से निकल सकती है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और यहाँ पर एक जो टेरेन कंट्रोल मोड है इसमें कॉन्फ़िगरेबल मोड भी आपको मिलता है। देखिए यहाँ से आप इसे अपनी ज़रूरत के हिसाब से, ऑफ रोड ज़रूरतों के हिसाब से कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। आपको डिफरेंशियल ऑटोमेटिक चाहिए, सेंट्रल लॉकिंग चाहिए, लॉक सेंटर एंड रेयर चाहिए, पावर ट्रेन आपको कैसा चाहिए, steering, traction control, ride control, हर चीज़ आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। और ये बहुत ही एडवांस्ड है, अपने तरह के सबसे एडवांस्ड सिस्टम्स में से एक है और आप इसे प्रीसेट भी कर सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त फीचर यहाँ पर दिया गया है। इसके साथ ही साथ अगर आप 360 डिग्री कैमरा देखेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत ही ज़बरदस्त हाई रेजोल्यूशन 360 डिग्री कैमरा मिलता है। ये देखिए यहाँ पर अगर आप व्हील्स भी टर्न कर रहे हैं तो वो भी आपको नज़र आते हैं। अगर आप ऑफ रोड मोड में जाएंगे तो आपको क्लियर साइड ग्राउंड व्यू मिलता है। यहाँ पर गाड़ी चल नहीं रही है, लेकिन जब ये कार मूव करेगी तो आपके व्हील्स के नीचे का सरफेस भी आपको नज़र आता है। और अगर आप अकेले कहीं ऑफ रोड में गाड़ी चला रहे हैं तो आपको एग्जैक्टली आपकी गाड़ी के नीचे किस तरह का सरफेस है वो नज़र आता है। देखिए यहाँ पर जो व्हील्स हैं ये भी टर्न होते हुए नज़र आते हैं। इस गाड़ी में आपको ऑल व्हील स्टीयरिंग मिलता है और अगर आप स्लो स्पीड्स पे चल रहे हैं तो सिर्फ 11 मीटर्स की टर्निंग रेडियस इस गाड़ी की है। पीछे वाला व्हील जो है, अगर आप स्लो स्पीड पे जा रहे हैं तो अगर सामने वाला व्हील बाहर की तरफ टर्न कर रहा है तो पीछे वाला व्हील अंदर की तरफ टर्न करेगा, ताकि ये गाड़ी बहुत जल्दी बहुत ही कम स्पेस में टर्न हो जाए। सिर्फ 11 मीटर्स की टर्निंग रेडियस है। 7.3 डिग्रीज तक पीछे वाला व्हील जो है वो टर्न करता है और हाई स्पीड्स पर दोनों व्हील एक साथ टर्न करते हैं ताकि जो स्टेबिलिटी है हाई स्पीड्स पर वो ज़बरदस्त रहे।
सेंट्रल आर्मरेस्ट में आपको फ्रिज भी मिलता है। यहाँ पर आपको अगर आप चाहें तो four five hundred M L cans डाल सकते हैं ठंडे करने के लिए और ये वाकई में बहुत ठंडा है। आपके किसी भी तरह के पेय पदार्थ को पूरी तरह से चिल कर सकता है। यहाँ पर ग्लव बॉक्स भी बहुत ही ख़ास हैं और इन बटन्स को प्रेस करके आप ऊपर और नीचे वाले ग्लव बॉक्सेस को ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल भी मिलता है। ऑफ कोर्स बहुत सारी चीज़ें जैसे कि लेन कीप असिस्ट और ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपको यहाँ पर मिलती हैं। हालाँकि लेवल टू एडैस सिस्टम्स यहाँ पर नहीं है, लेकिन एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल यहाँ पर काफ़ी यूजेबल है और वो फीचर यहाँ पर आपको डेफिनेटली मिलेगा। ये स्टीयरिंग व्हील पूरी तरह से नया है और एम्बियंट लाइटिंग की यहाँ पर अगर आप बात करें तो आपको थर्टी कलर्स एम्बियंट लाइटिंग मिलती है। दो अलग अलग लेवल्स पे। ऊपर वाला जो पार्ट है वो आप अलग कलर में चूज़ कर सकते हैं, नीचे वाला पार्ट जो है वो अलग कलर में चूज़ कर सकते हैं। थर्टी एम्बियंट लाइटिंग कलर्स आप यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं, लेकिन फुटवेल की जो लाइटिंग है वो जनरली हमेशा वाइट ही रहती है। यहाँ पर आपको ये आर्मरेस्ट भी मिलता है और इसे आप अपनी पसंदीदा हाइट पर ला करके लॉक कर सकते हैं। ये मेरे ख्याल से लैंड रोवर चाहता तो आ, कुछ नई टेक्नोलॉजी भी यहाँ पर यूज़ कर सकता था, लेकिन ये एक ट्रेडिशनल चीज़ है जहाँ पर आप इसे स्क्रू करते हैं, जहाँ पर आपको आर्मरेस्ट चाहिए होता है और इसीलिए उन लोगों ने इसे चेंज नहीं किया है। आर्मरेस्ट खुद भी बहुत ज़्यादा वाइड है और यहाँ पर हीटेड सीट्स मिलेंगी आपको, वेंटिलेटेड सीट्स मिलेंगी, मसाज फंक्शन मिलेगा। पीछे वाली जो सीट्स हैं वो किसी लिमोजीन से कम नहीं है और पीछे जो फंक्शंस हैं उन्हें देख करके आप दंग रह जाएंगे। उससे पहले हम लोग ज़रा ये सनरूफ भी देख लें। बहुत ही बड़ी सनरूफ है, देखिए पूरी पीछे तक जाती है और इसे आप किसी भी पॉइंट पर कंट्रोल कर सकते हैं। इसे आप पीछे से भी कंट्रोल कर सकते हैं। और ये जो बटन है ये ग्लास पेन को खोलने के लिए है और ये जो बटन है ये ब्लाइंड्स के लिए है। ऑडियो सिस्टम भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है और जैसा मैंने आपको बताया यहाँ पर 1600 वॉट का मेरिडियन सिस्टम मिलता है आपको, जहाँ पर सब वूफर भी है, 35 स्पीकर्स हैं। और ख़ास बात यह है कि ये जो आप हेडरेस्ट देख रहे हैं इसके अंदर स्पीकर्स लगे हुए हैं जो कि एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन करते हैं। बाहर की जो भी साउंड माइक्स बाहर से रिसीव कर रहे हैं जो अंदर आ सकती हैं उन्हें एक्टिवली ये जो स्पीकर्स हैं ये कैंसिल करते हैं ताकि अंदर आपको पिन ड्रॉप साइलेंस मिले। और ये बहुत ही बेहतरीन टेक्नोलॉजी है। चारों हेडरेस्ट में आपको ये स्पीकर्स मिलेंगे, हालांकि ये दिखते नहीं हैं। इन सब चीज़ों के साथ साथ आपको पैरेलल और परपेंडिकुलर पार्किंग भी मिलती है और जब आप पार्क कर रहे होते हैं तो ये आपको असिस्ट करती है। एक और बड़ी चीज़ जो यहाँ पर इंट्रोड्यूस की गई है वो है हैप्टिक फीडबैक। और कभी-कभी आपसे आपने देखा होगा कि कोई बटन ऐसा टच हो जाता है जिसे आप नहीं करना चाहते थे, उसके लिए अगर आप चाहें तो यहाँ पर हैप्टिक फीडबैक भी चूज़ कर सकते हैं। आप सेटिंग्स में जाएंगे और यहाँ से हैप्टिक फीडबैक ऑन कर सकते हैं। अब देखिए, हैप्टिक फीडबैक ऑन करने के बाद आप जब किसी भी बटन को टच करेंगे तो जब तक आप उसे ज़ोर से प्रेस नहीं करेंगे तब तक वो प्रेस नहीं होगा। तो ये भी एक बहुत ही ख़ास फीचर है।
ऑडियो क्वालिटी ज़बरदस्त है और जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर फीचर्स की भरमार है, लेकिन अगर आपको लगता है कि ये बहुत ही रिच कैबिन है, बहुत ही फीचर रिच कैबिन है, तो आप पीछे चल के देखिए कि वहाँ पर कितने सारे फीचर्स हैं और कितनी ज़्यादा लग्जरी है। पिछली रो में एंटर करने से पहले अगर यहाँ पे देखेंगे आप तो आपको बहुत सारे बटन्स नज़र आएंगे और ये बटन्स यहाँ पर इसलिए हैं क्योंकि यहाँ पर फीचर्स बहुत सारे हैं। लेकिन बॉसेस सीट ड्राइवर के पीछे नहीं होती है, वो फ्रंट पैसेंजर के पीछे होती है। तो हम लोग बॉस सीट पर जाकर के देखते हैं कि वहाँ पर क्या-क्या फीचर्स मौजूद हैं। अब जैसा कि बहुत सारे लिमोजीन्स में आपने देखा होगा, फ्रंट सीट पूरी तरह से टिल्ट होकर के सामने गिर जाती है ताकि जो बैक सीट पैसेंजर्स हैं वो पूरी तरह से अपनी सीट को रिक्लाइन कर सकें। और यहाँ पर भी आप इस सीट को पूरी तरह से रिक्लाइन कर सकते हैं। अब देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो सीट्स अपने आप में इनका जो कंफर्ट है, इनका जो कुशनिंग है, इनका जो सपोर्ट है, वो बहुत ही ज़बरदस्त है। आप जिस तरीके से कैबिन बनाया गया है उसे देखिए, बहुत ही रिच, बहुत ही ऑपुलेंट, बहुत ही हाई क्वालिटी लगता है। कहीं पर भी कोई हार्ड टू टच मटेरियल या चीप मटेरियल आपको नहीं मिलेगा। Everything is very very high quality. In fact अगर आप यहाँ पर इस सीट के पीछे वाला एरिया भी देखेंगे तो आपको लेदर नज़र आएगा। हालांकि यहाँ पर आ, मैं कभी टच नहीं करूँगा, लेकिन जस्ट टू मेक श्योर कि ये पूरा कैबिन बहुत ही ज़्यादा शानदार लगे, ये एरिया भी पूरी तरह से लेदर में रैप्ड है। ये जो आप हेडरेस्ट देख रहे हैं, ये एक्चुअली हेडरेस्ट नहीं है। ये जब मैंने आपको बताया था पीछे से कि अगर आपको कोई लंबी स्की या कोई लंबा ऑब्जेक्ट रखना है, ये पार्ट नीचे गिर जाता है। अब अगर आप ये पैनल देखेंगे तो ये जो सीट्स हैं 24 वे एडजस्टेबल हैं, लेकिन यहाँ पर आपको उसके एडजस्टमेंट के लिए कोई बटन या किसी तरह का कोई कंट्रोल नज़र नहीं आएगा, except for may be recline और द थाई सपोर्ट, क्योंकि ये सारी चीज़ें टच स्क्रीन से कंट्रोल होती हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बड़ी ख़ास चीज़ दिखा दूँ। ये देखिए, ये लाइट जो है यहाँ पर, ये भी दो तरह से आप यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप कोई बुक पढ़ रहे हैं जहाँ पर आपको सॉफ्ट लाइट चाहिए तो आप ये light, soft light, yellow light use कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लैपटॉप पे काम कर रहे हैं जहाँ पर आपको ग्लेयर कट करना है तो आपको ये वाइट लाइट मिलेगी। इसके अलावा आप जो ब्लाइंड्स हैं इन्हें भी यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। तो ऊपर सनरूफ का जो ब्लाइंड है उसे आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। और ये जो म्यूट बटन यहाँ पर आप देख रहे हैं, अगर आप आ, किसी कॉल पर हैं तो जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है उसे आप एक टच से म्यूट कर सकते हैं ताकि आप फ़ोन पर बात कर सकें। थ्री वे मेमोरी है यहाँ पर, और ये स्क्रीन जो है बहुत ही हाई रेजोल्यूशन है। इससे आप नेविगेशन कंट्रोल कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको दो पोर्ट्स मिलेंगे, ये देखिए H D M I ports मिलेंगे। तो आप H D M I input डाल करके यहाँ पर जो भी कंटेंट देखना चाहते हैं देख सकते हैं। इसके साथ ही बहुत ही ज़बरदस्त फीचर जो यहाँ पर है वो ये है कि ये इंडिविजुअल हेडफोन्स मिलते हैं आपको, जिन्हें आप अपने कान पर लगा करके इस तरह से पूरी तरह से पर्सनलाइज्ड इंडिविजुअल एंटरटेनमेंट का मज़ा ले सकते हैं। और ये जो हेडफोन्स हैं ये जिस भी तरफ होते हैं उसी स्क्रीन के साथ में कनेक्ट होते हैं, तो आप इस हेडफोन को उस स्क्रीन के साथ या उस हेडफोन को इस स्क्रीन के साथ यूज़ कर सकते हैं और ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करता है कि आप किस तरफ हैं। इन सब चीज़ों के साथ ही ये जो बटन यहाँ पे आप देख रहे हैं, इससे आप विंडो ग्लास और ब्लाइंड्स दोनों को ही कंट्रोल कर सकते हैं और यहाँ बैठा हुआ पैसेंजर या फिर वहाँ बैठा हुआ पैसेंजर दोनों तरफ के ग्लासेस और ब्लाइंड्स को एक ही तरफ से कंट्रोल कर सकता है। मिसाल के तौर पे मैं इस ग्लास को नीचे करना चाहता हूँ, ये देखिए। अब मैं उस तरफ के ग्लास को नीचे करना चाहता हूँ, ये देखिए। अब मैं उस तरफ के ब्लाइंड्स को ऊपर करना चाहता हूँ, ये देखिए। तो इस तरीके से आप दोनों तरफ के ब्लाइंड्स और ग्लासेस को एक ही तरफ से कंट्रोल कर सकते हैं। अब हम लोग आ जाते हैं बहुत ही ख़ास चीज़ पर, और यहाँ पर जो सीट्स हैं ये बहुत ही अमेजिंग है। और ये मेरी जो सीट है ये देखिए, इसे मैं बहुत तरीके से कंट्रोल कर सकता हूँ। सबसे पहले मैं रिक्लाइन में जाता हूँ और इसे मैं वन टच रिक्लाइन कर सकता हूँ। एक बार आपने बटन दबाया तो सामने वाली जो सीट है ये पूरी तरह से नीचे जाएगी, हेडरेस्ट नीचे चला जाएगा ताकि ड्राइवर को रियर व्यू मिरर ठीक से नज़र आए। और यहाँ पर आपके फीट के लिए ये जो पैड है ये निकल आएगा। साथ ही आपको यहाँ पर मिलता है काफ सपोर्ट, और आप यहाँ पर लाइक अ किंग पूरी तरह से सीट को रिक्लाइन करके एंजॉय कर सकते हैं। अब एक और ख़ास बात जो है वो ये है कि यहाँ पर आप इंडिविजुअली हर एक पार्ट को कंट्रोल कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे मैं अगर ये काफ सपोर्ट को कंट्रोल करना चाहता हूँ तो ये इसे मैंने चूज़ कर लिया है और ये देखिए इसे अब मैं इंडिविजुअली ऊपर या नीचे लेकर के जा सकता हूँ। इस पार्ट को अगर मुझे चूज़ करना है, ये देखिए, तो ये फुटरेस्ट जो है इसे भी मैं कंट्रोल कर सकता हूँ। इसी तरह से हेडरेस्ट को अगर मुझे कंट्रोल करना है तो मैं हेडरेस्ट को भी कंट्रोल कर सकता हूँ। हर एक चीज़ इंक्लूडिंग द बोल्स्टरिंग, ये जो बोल्स्टरिंग है इसे भी मैं कंट्रोल कर सकता हूँ। तो ये बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। अब अगर मुझे सामने वाली सीट को भी कंट्रोल करना है तो मैं ये फ्रंट सीट यहाँ से मैंने अभी जो चूज़ किया, ये देखिए ये जो एफ़ है इसके द्वारा मैं सामने वाली सीट को चूज़ कर सकता हूँ। अभी हालांकि ऑलरेडी ये अवे है, लेकिन अगर ये इधर होती तो भी मैं इसे चूज़ कर सकता था। इसके अलावा एक और ज़बरदस्त फंक्शन जो है यहाँ पर वो है सीट हीट से संबंधित, और आप ये सीट हीट जो है इसे सेलेक्ट कीजिए, ऑन कीजिए, और ये देखिए यहाँ पर अब हर एक चीज़ including backrest, thigh support, calf support और सामने वाला पैड भी, इनफैक्ट ये जो रेस्टिंग पैड है, आर्म रेस्ट भी मैं चाहूँ तो हीट कर सकता हूँ। और ये सारे फंक्शन सारे एक साथ नहीं है, मैं चाहूँ तो केवल बैक सपोर्ट को हीट करूँ या फिर केवल आर्म रेस्ट को हीट करूँ, ये मेरी मर्ज़ी है। इनफैक्ट ये जो आर्म रेस्ट है ये भी हीटेड है। तो इस लेवल तक यहाँ पर आपको कंट्रोल दिया गया है जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। यहाँ पर आपके पास मसाज फंक्शंस भी हैं और मसाज फंक्शंस में आप जाएंगे तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। और ये देखिए, wave, pulse, pulse duo, combination और हॉट स्टोन्स मसाज, यानी कि आपको एक हीटेड मसाज भी मिलती है। साथ ही आपको डायरेक्शन भी चूज़ करने के लिए मिलता है। आप रोलिंग मसाज ले सकते हैं, down to up, up to down, upper back, lower back, आपको जो भी मसाज चाहिए वो यहाँ पर आप ले सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही एडवांस्ड सिस्टम है सीट्स का। और इसके साथ ही साथ जैसा मैंने आपको बताया था, आप सीट्स को इंडिविजुअली एडजस्ट भी कर सकते हैं। अगर आपको कॉफ़ी पीनी है तो यहाँ पर कप होल्डर नहीं है मेरे ख्याल से, तो ये एक प्रॉब्लम है। लेकिन क्या ये वाकई में प्रॉब्लम है? नहीं, क्योंकि जो कप होल्डर्स हैं ये हिडन है और आप ये बटन प्रेस करते हैं तो जो कप होल्डर्स हैं ये अपने आप को रिवील कर देते हैं। बहुत ही लग्जूरियस ये कार है। इस आर्मरेस्ट के नीचे जिन लोगों को चीज़ें कुछ ट्रेडिशनल अंदाज में पसंद हैं उनके लिए ये एक पुराने ज़माने का वैनिटी मिरर भी मौजूद है। इसे आपको बस निकालना है और यूज़ करना है। इन सब चीज़ों के साथ ही एक और जो ख़ास चीज़ है यहाँ पर वो ये है कि आप ये जो ब्लाइंड्स हैं इन्हें भी यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। और ये स्लाइडर जो आप देख रहे हैं, ये देखिए, इसे आप यूज़ करके जिस लेवल तक भी आप स्लाइडर को लेकर के आना चाहते हैं वो यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं। ये भी एक बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। पीछे की जो स्क्रीन्स हैं इन्हें भी आप यहाँ से बंद या चालू कर सकते हैं। ये देखिए, मैं उस स्क्रीन को चालू या बंद कर सकता हूँ। और ये जो आर्मरेस्ट आप यहाँ पर देख रहे हैं ये भी पूरी तरह से इलेक्ट्रिकली कंट्रोल्ड है। मैं आपको दिखाता हूँ। पहले आप इसे रिट्रैक्ट कर दीजिए और उसके बाद ये जो बटन यहाँ पे आप देख रहे हैं इसे आप प्रेस कीजिए और ये देखिए, ये आर्मरेस्ट ऊपर चला जाएगा और अब ये कार एक फाइव सीटर बन जाएगी। इसे अगर आपको वापस लेकर के आना है तो आप ये बटन दबाइए और ये वापस आ जाएगा। इसके अलावा क्लाइमेट कंट्रोल भी यहाँ पर आपके पास मौजूद है। एयर क्वालिटी यहाँ पर कंट्रोल रहती है और यहाँ पर वायरस प्रोटेक्शन भी आपको मिलता है। अंदर कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल और वायरस जो है वो अंदर ना आ पाए, इसके लिए भी यहाँ पर P M two point five filter आपको मिलता है। तो उस लिहाज से भी यहाँ पर बहुत ज़बरदस्त फीचर दिया गया है। क्लाइमेट आप यहाँ से पूरी तरह से कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आपको कैबिन प्योरीफाई करना है तो ये बटन यूज़ कर सकते हैं। और वेंट्स आपको कौन से चाहिए कौन से नहीं चाहिए, यहाँ पर टू जोन क्लाइमेट कंट्रोल पीछे भी मिलता है, टू जोन सामने मिलता है, यानी total four zone climate control आपको यहाँ पर मिलेगा। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, आप केबिन लाइटिंग जो है इसे यहाँ से चूज़ कर सकते हैं और ये सारे ऑप्शंस आपके पास मौजूद हैं। इसके साथ ही जो ये पीछे वाला सेक्शन मैंने आपको बताया था स्की के लिए, उसे अगर आपको हटाना है तो ये बटन यहाँ पर आपके पास मौजूद है जिससे कि वो अनलॉक हो जाएगा और फिर उसे आप इस तरह से प्रेस डाउन कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये सब इस स्क्रीन के द्वारा कंट्रोल्ड हैं। अब हम लोग आ जाते हैं पीछे क्लाइमेट कंट्रोल पर, और जैसा मैंने आगे आपको बताया था यहाँ पर भी आपको ये टेम्परेचर कंट्रोल मिलता है। अगर आप इसे प्रेस करेंगे तो आप सीट को वेंटिलेट या फिर हीट कर सकते हैं, और अगर आप इसे पुल करेंगे तो आप ब्लोअर कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक प्रॉपर थ्री पिन सॉकेट मिलेगा जिससे कि आप अपना लैपटॉप भी चार्ज कर सकते हैं, और ये टाइप सी सॉकेट्स आपको दोनों तरफ मिलेंगे और साथ ही एक 12 वोल्ट का पावर सॉकेट भी यहाँ पर आपको नज़र आएगा। इसके साथ ही ये आपको एक बड़ा स्टोरेज एरिया यहाँ पर नज़र आएगा। और अगर आप एक प्रॉपर एसयूवी चाहते हैं तो लैंड रोवर Range Rover से ज़्यादा प्रॉपर लग्जरी एसयूवी आपको नहीं मिलेगा। ये जो एसयूवी है ये रियली किंग ऑफ एसयूवीज़ है, और उसका कारण सिर्फ ये नहीं है कि यहाँ पर इतने सारे लग्जरी फीचर्स हैं, यहाँ पर जो ऑफ रोड टेक्नोलॉजी यूज़ की जाती है वो भी बहुत ही ज़बरदस्त है। और इसका टेरेन रिस्पॉन्स सिस्टम जो है अभी अपने सेकेंड वर्जन में टेरेन रिस्पॉन्स टू जो है वो आपको किसी भी तरह की सड़क पर लेकर के जा सकता है। यहाँ पर आपको दो इंजन्स मिलेंगे, एक पेट्रोल और एक डीजल। पेट्रोल इंजन जो है वो पी फोर हंड्रेड कहलाता है और डीजल कहलाता है डी थ्री हंड्रेड। दोनों ही माइल्ड हाइब्रिड 48 वोल्ट सिस्टम्स हैं, जहाँ पर जब गाड़ी एक्सेलरेट करती है तो ये माइल्ड हाइब्रिड जो है गाड़ी को एक्सेलरेट करने में मदद करते हैं। अब जो पी फोर हंड्रेड है वहाँ पर आपको four hundred P S of power मिलती है। Zero to hundred petrol version करता है 5.5 सेकंड्स में। डी थ्री हंड्रेड में आपको three hundred P S of power और 650 न्यूटन मीटर्स की टॉर्क मिलती है। जीरो टू हंड्रेड वो गाड़ी करती है 6.5 सेकंड्स में। अब दोस्तों कीमतों के बारे में आप जानना चाहते होंगे तो यहाँ पर जैसा मैंने आपको बताया एक पी फोर हंड्रेड है, एक डी थ्री हंड्रेड है, ये दोनों ही इनलाइन सिक्स पेट्रोल और डीजल इंजन हैं। और इसके साथ अगर आप ज़्यादा पावरफुल गाड़ी के साथ जाना चाहते हैं तो आपके पास एक 4.4 litre V eight turbo petrol engine भी है, जहां पर आपको 530 पी एस की पावर और 750 न्यूटन मीटर्स ऑफ टॉर्क मिलता है। ज़ीरो टू हंड्रेड वो गाड़ी करती है फोर पॉइंट सिक्स सेकेंड्स में। और अगर आपको और भी ज़्यादा भूख है ज़्यादा फीचर्स की तो एक एस वी एडिशन भी है, जहां पर आपको डी थ्री फिफ्टी डीजल और four point four litre V eight petrol जो कि मैंने अभी आपको बताया वो मिलता है। वहाँ पर आपको एक स्पेशल फीचर मिलता है, ये जो डोर्स हैं वहाँ पर पूरी तरह से इलेक्ट्रिक हैं और आप एक बटन प्रेस करके इन डोर्स को इलेक्ट्रिकली ओपन कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकली क्लोज कर सकते हैं। थ्री सेकंड्स में ये डोर ऑटोमेटिकली ओपन होंगे, थ्री सेकंड्स में क्लोज होंगे, बीच में अगर कोई ऑब्स्ट्रक्शन है तो रुक जाएंगे। इसके साथ ही अप टू टेन डिग्रीज अगर गाड़ी टिल्टेड है तो भी वो जो इलेक्ट्रिक डोर्स हैं अपने आप को होल्ड करके रखते हैं। वो फीचर आपको सिर्फ एस वी में मिलती है। कीमतें शुरू होती हैं 2.38 Crore रुपीज़ से। महंगी गाड़ी है, बहुत ही प्रीमियम गाड़ी है और जितने भी फिल्म स्टार्स हैं उन्हें ये गाड़ी बहुत पसंद है।
बेस पी थ्री हंड्रेड जो डीजल है वो 2.38 Crore से चालू होता है। बेस SE, फिर HSE, उसके बाद Autobiography और उसके बाद जो 4.4 लीटर टर्बो V8 है और उसके बाद SV। अगर आपको सबसे महंगा वाला वर्जन चाहिए तो 4 Crore से ज़्यादा आप खर्च कर सकते हैं। आ, उसमें भी आप बहुत सारे ऑप्शंस यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जैसे जैसे आप ऑप्शंस डालते जाएंगे वैसे वैसे और महंगी होती जाएंगी। तो अप टू 5 Crore रुपीज़ तक ये गाड़ी आप खरीद सकते हैं। बट जो लोग इस तरह की गाड़ियाँ खरीदते हैं वो कीमत को ज़्यादा महत्व नहीं देते हैं। ऑल इन ऑल मैं सिर्फ इतना कह सकता हूँ कि अगर आपको एक प्रॉपर एलिगेंट, परफॉर्मेंस ओरिएंटेड और बहुत ही capable SUV, true blue SUV चाहिए तो नए 2022 Land Rover Range Rover से बेहतर ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में आपको इस गाड़ी से संबंधित सारी चीज़ें दिखा पाया, लेकिन फिर भी अगर आपको और कुछ जानना है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में डालिए, मैं आपके सवालों के जवाब देने की कोशिश करूँगा। अगली बार तक के लिए मैं आपका दोस्त अमित आपसे विदा लेता हूँ। तब तक के लिए drive hard, drive free and drive safe.